अगर पेट्रोल एक या दो रुपए नहीं बल्कि सीधे तैंतीस रुपए सस्ता हो जाए, फिर लोग खुशी से पागल हो जाएंगे। आपको भी लग रहा होगा कि ये पागलपन वाली बात है, क्योंकि सरकार की कृपा दृष्टि से तो पेट्रोल कभी सस्ता नहीं होने वाला है, बल्कि उसका दाम और अधिक बढ़ने वाला है। लेकिन खबर चल रही है कि सरकार पेट्रोल तथा बियर और शराब को लेकर गंभीरतापूर्वक विचार कर रही है। सरकार की कृपा दृष्टि इस बार लगता है कि सिर्फ पेट्रोल पर नहीं बल्कि शराब और बियर पर भी हो सकती है। वैसे बिहार वालों को इससे कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन टूर पर अगर आप कहीं जाते हैं तो आपके लिए भी एक बेहद खुशखबरी हो सकती है। बताया जा रहा है कि सरकार की तरफ से पेट्रोल को जीएसटी के दायरे में लाने के लिए बातचीत चल रही है और कहा जा रहा है कि अगर सरकार पेट्रोल को जीएसटी के दायरे में लाएगी तब पेट्रोल का दाम सीधे तैंतीस रुपए तक कम हो जाएगा। और ये खबर सुनकर कई लोगों का दिल खिल उठा है। इधर बियर और शराब वाले अलग टकटकी लगाए देख रहे हैं कि सरकार उनके बारे में क्या विचार विमर्श कर रही है। तो हम आपको सब कुछ एक एक करके बताने वाले हैं कि जीएसटी के दायरे में आने के बाद पेट्रोल और डीजल का दाम कितना होगा तथा शराब और बियर का क्या होगा। लेकिन उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना। ये वीडियो नेटिव क्लैप के द्वारा प्रायोजित है। बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप जो बिहार की सभी खास चीजों को पूरे भारत में पहुंचाता है। आम के मौसम में उससे वंचित सभी लोगों को आप इसके वेबसाइट द्वारा ताजा दूधिया मालदा आम पहुंचा सकते हैं। आम खराब निकला तो रिफंड की सुविधा भी उपलब्ध है। जनता जंक्शन के सभी दर्शकों को ऑर्डर करने के लिए एक खास ऑफर दिया गया है कि आप janta junction 10 कोड डालेंगे तो आपको 15% तक छूट मिलेगी। अब बात करते हैं पेट्रोल और शराब के कम होते दामों को लेकर। तो भारत में जीएसटी को लागू हुए पांच साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक जीएसटी के दायरे से पेट्रोल, डीजल और शराब को बाहर रखा गया था। केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, दोनों को ही अपना खजाना खाली होने के डर से पेट्रोल, डीजल और शराब को जीएसटी में अभी तक शामिल नहीं करना था। लेकिन अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि जल्द ही पेट्रोल और शराब दोनों को जीएसटी में शामिल कर लिया जाएगा, जिसको लेकर 28 और 29 जून को चंडीगढ़ में जीएसटी काउंसिल की बैठक हो रही है, जिस दौरान कई बड़े-बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। इस बैठक में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन सहित कई मंत्री शामिल हो रहे हैं। जीएसटी काउंसिल की होने वाली मीटिंग के बाद खासकर व्यापारियों को बड़ी राहत मिलने और उनको फायदा होने की उम्मीद भी जताई जा रही है। साथ ही आम जनता को भी बड़ी राहत मिलने वाली है, क्योंकि एक तो पेट्रोल-डीजल के दामों में कमी आएगी, जिसका असर सभी जरूरतमंद चीजों पर देखने को मिलेगा, तो वहीं दूसरी ओर शराब के दामों में भी कमी देखने को मिलने वाली है। ऐसे में भले बिहार के लोग थोड़े निराश होंगे और कहेंगे कि हमें क्या ही मतलब है शराब के दाम से, यहाँ तो शराबबंदी है। लेकिन भाई साहब, एक शराबबंदी सिर्फ बिहार में ही है, अगर आप बाहर जाएंगे तो वहां तो आपके पैसे बचेंगे ही, तो वहीं जब पेट्रोल के दाम कम होंगे तो सोचिए आपको कहीं आने जाने और रोजमर्रा की चीजों को खरीदने वक्त भी अपने पॉकेट ज्यादा टटोलने नहीं पड़ेंगे। ऐसे में आपको बता दें कि ये सारे कयास इसीलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि जीएसटी काउंसिलिंग के ठीक पहले पीएम के आर्थिक सलाहकार परिषद के चेयरमैन विवेक देबरॉय ने जीएसटी में पेट्रोल-डीजल सहित शराब के शामिल होने की आशंका जताई है और कहा है कि पेट्रोल और शराब को जीएसटी में शामिल किया जा सकता है, जिसके बाद बढ़ती महंगाई पर लगाम भी लगेगी और आम जनता को खुशी भी मिलेगी। जिसके बाद अब आम लोगों की उम्मीद काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। लोग बेसब्री से जीएसटी के दायरे में इसे लाना चाहते हैं। ऐसे में जानकारी के लिए आपको ये भी हम बता दें कि पेट्रोल-डीजल के बाद राज्यों में सबसे ज्यादा कमाई शराब से ही होती है और यही वजह है कि अभी तक इसे जीएसटी से दूर रखा गया था, लेकिन अब जल्द ही इसे जीएसटी में शामिल कर आम जनता को बड़ी राहत दे जाने की कवायद जारी है। बाकी अब आगे जो भी इस मीटिंग के बाद जानकारी निकलकर सामने आती है वो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप जनता जंक्शन देखते रहें और अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में साझा करें। इस वीडियो को भी शेयर करें ताकि लोगों तक भी ये खुशखबरी पहुंच सके। बाकी कैमरा हैंडल विशाल कर रहे थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।